जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, खुश और स्वस्थ होंगे और साथ में मस्त भी। फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ सर्दी, जुकाम, बुखार के घरेलू नुस्खे जो कि हमारे रसोई में रहते हैं। कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, जो चीज़ें हमारे पास है मैं उसी में आप लोगों को हमेशा इलाज बताती हूँ आयुर्वेदिक तरीके से। तो फ्रेंड्स, जो मैं आज बताने के लिए जा रही हूँ घरेलू नुस्खे, वो रामबाण है। आप झट से ठीक हो जाओगे और ये घरेलू उपाय को आप लोग आजमाइएगा ज़रूर, आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगेगा ये। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
Friends, आज मैं ऐसा नुस्खा लेके आई हूँ जो सर्दी जुकाम को झट से दूर भगाएगा। सिर्फ और सिर्फ हमारे घर में जो चीज़ें मौजूद होती है घरेलू नुस्खे, उसी से जो है ये सर्दी जुकाम को दूर भगा देगा फ्रेंड्स। जिसको हम डेली यूज तो करते हैं, लेकिन किस तरीके से कैसे करना है वो हमें जानकारी नहीं होती है। करते ज़रूर हैं लेकिन उसका तरीका नहीं पता होता है। तो यही तरीका हम आज जानेंगे और समझेंगे जो हमारे किचन में जो चीज़ें, जो हमारे रसोई में चीज़ें हैं, उसका हम फ़ायदा सर्दी जुकाम में कैसे उठा सकते हैं और हम सर्दी से कैसे बच सकते हैं। ठंड के मौसम में हम इन सब चीज़ों का किस तरीके से सेवन कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड, सर्दियों के मौसम में ठंड के बढ़ते ही सर्दी, खांसी, बुखार जैसी बीमारियाँ जो है आ जाती है घर में। आने के साथ साथ बढ़ भी जाती है, एक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में। जितने भी घर में मेंबर होते हैं और आप जिन जिन के पास जाते हो तो इन्फेक्शन बढ़ते जाता है। तो इस चीज़ से हमें जो है बचने के लिए क्या करना होता है, जब सर्दी होती है, जुकाम होता है, बुखार होता है, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े पहन लेते हैं, गर्म कपड़े पहन लिए और हो गया। लेकिन ऐसा नहीं होता, सिर्फ गर्म कपड़े पहनने से तो हमने ऊपर की जो हमारी ठंड थी उसको ख़त्म कर दिया, लेकिन हमारे अंदर जो कफ है, जो हमारे अंदर फीवर है, उसके लिए क्या करना चाहिए? जो बुखार है, अंदर जो बीमारियाँ, बैक्टीरिया जो उत्पन्न हो गया, उसको हमें कैसे मारना है? तो उसके लिए आज मैं आप लोगों से कुछ उपाय शेयर करूँगी जो कि आप लोग करेंगे तो आपको जो है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और जिस तरीके से बताऊँगी प्लीज़ उसी तरीके से करेंगे तो ज़रूर और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग फ़ायदा उठा पाएंगे इस घरेलू नुस्खे का। फ्रेंड, तो एक कॉमन चीज़ तो मैं आपको बता दे रही हूँ, जैसे सर्दी जुकाम, खांसी, बुखार और ये बीमारियाँ जो है वायरस से फैलती है, ये तो हम सबको पता है। और जुकाम जो है एक संक्रामक बीमारी है जो बहुत जल्दी बढ़ती है, एक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में। अगर आप दस लोगों के बीच में बैठे हो और आपने छींक दी और आपको सर्दी जुकाम है तो वो दसों को हो जाएगा। तो ऐसी चीज़ें हैं। और ये इस बीमारी में जो हमारी नाक बहने लगती है, फिर सूखी खांसी भी होती है, गले में खराश भी हो जाती है।
किसी के बलगम वाली भी खांसी होती है, किसी को सांस लेने में भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस सब टाइप की जो चीज़ें होती है और ये सब टाइप की चीज़ें जो होते हैं, जो हम जैसे एज के लोग जो हैं झेल लेते हैं, लेकिन जो बच्चे हैं, बूढ़े हैं, उनको विशेष ध्यान देने की और सावधानी की ज़रूरत है। तो आज मैं वही चीज़ शेयर करने के लिए जा रही हूँ, जो कि आप बच्चों को भी और बूढ़ों को भी दे सकते हो, क्योंकि हर चीज़ में सबसे ज़्यादा परेशानी इन दो लोगों को होती है, बच्चे और बूढ़ों को, जो कि ये झेल नहीं पाते हैं और बहुत ज़्यादा इन्हें परेशानी होती है। तो हम ऐसी चीज़ें आज बताएँगे जो कि बच्चे भी इस्तेमाल कर ले और उन्हों, उन्हें परेशानी भी नहीं होए और वो दवाई लेने से जो भागते हैं वो भी नहीं करेंगे। वो खुशी खुशी जो है इस चीज़ का इस्तेमाल आप करके अपने बच्चों को भी सेफ़ रख सकते हैं और अपने जो घर में आपके जो बड़े बूढ़े हैं उनको भी सेफ़ रख सकते हैं। तो चलो फ्रेंड, फिर रेमेडी में बताने जा रही हूँ आप लोगों को और वीडियो को पूरा देखिएगा, बीच में ही मत छोड़िएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो थोड़ा सा सब्सक्राइब, प्यार ऐसे ही बांट दीजिएगा और अगर उससे भी ज़्यादा अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिए और कमेंट भी कर दीजिए। तो ठंड के मौसम में फ्रेंड, लौंग, तुलसी, काली मिर्च और अदरक से बनी चाय सर्दी जुकाम खांसी में रामबाण का काम करता है। जी हाँ फ्रेंड्स, रामबाण का काम करता है फ्रेंड्स। और मैंने ये चाय जो है अभी तक रेसिपी मैंने शेयर नहीं की है, लेकिन मैं ये चाय बना करके बहुत जल्द ये रेसिपी शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ। और आप लोग कमेंट करके बताएँगे तो मैं कल ही ये वीडियो डाल दूँगी जो कितने लोगों को जो है ये चाय की रेसिपी चाहिए, तो मैं कल ही डाल दूँगी। आज शाम को मैं अपलोड करूँगी और कल ही डाल दूँगी, और नहीं तो आप लोग जो है खुद बना लेंगे तो वो भी चलेगा। तो फ्रेंड्स, सर्दियों में शहद का सेवन करने से शरीर को कई तरह के रोग से दूर रखता है, क्योंकि शहद गर्म होता है और सर्दियों के मौसम में हमें शहद सेवन करना ही चाहिए। कम से कम दो चम्मच, एक चम्मच शाम और एक चम्मच सुबह। अगर आप दूध में मिला के पीते हो तो और अच्छी बात है। लेकिन फ्रेंड्स, हमें एक चीज़ का ध्यान रखना ज़रूर होगा कि दूध उबला हुआ नहीं होना चाहिए, गुनगुना दूध में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप अगर गुड़ खाते हो तो गुड़ भी गर्म होता है, वो भी अच्छा रहता है सर्दियों के लिए। और जो हमारे अंदर जो कफ वफ होता है उसको वो निकाल करके बाहर फेंक देता है और पेट की अच्छे से, गले की सबकी सफाई कर देता है गुड़। तो गुड़ खा करके और थोड़ा सा आप गुनगुना पानी पी लेंगे तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी, या आप गुनगुना दूध पी लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर दूध में आप रात को दूध पीते हो तो प्लीज़ दूध में ज़रूर हल्दी डालें। हल्दी डालने से जो है दूध से रात को पीने से जो कफ और ये सब प्रॉब्लम नाक बंद की होती है वो बिल्कुल भी नहीं होगी और आप बिल्कुल सेफ रहेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स, गुनगुने दूध तो आप पीने के बाद अब आ जाती है। शहद जो है हमारे शरीर के इम्यूनिटी सिस्टम को जो है बहुत ही ज़्यादा चुस्त दुरुस्त तंदुरुस्त करता है। हमारा जो पावर बढ़ जाता है, शरीर में जो बूस्ट की क्षमता है, इम्यूनिटी सिस्टम की जो क्षमता है वो बढ़ जाती है। और जो अभी कोरोना चल रहा है इसमें तो और ज़्यादा इम्यूनिटी सिस्टम की ज़रूरत है, तो हमें और ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। फ्रेंड्स, अब कुछ खाने पीने की बातें कर लेते हैं। सर्दी के दिनों में बाजरे की रोटी खाना बहुत फ़ायदेमंद होता है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये शरीर को हमारे गर्म रखता है। साथ में बाजरे की रोटी में प्रोटीन भी होता है और उसके बाद इसमें कैल्शियम भी होता है, फाइबर भी होता है और ये एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, हमारे पेट को भी बहुत अच्छे से साफ़ करता है और ये शरीर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है फ्रेंड, यकीन मानिए। और ठंड से बचने के लिए आप बच्चों को भी बाजरे की रोटी खिला सकते हो, थोड़े थोड़े करके, ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़े थोड़े करके खिला सकते हो। उसको थोड़ा सा अलग तरीका करके, ताकि बच्चे इसको बिस्किट समझ करके खाए। तो सर्दियों में फ्रेंड्स आप सूप भी पी सकते हो, बहुत ज़्यादा गरम गरम सूप बनाया और पिया, बहुत कारगर होता है, बहुत फ़ायदेमंद होता है सूप। और सूप में जब भी आप सूप बनाओ और एक उसमें थोड़ा सा जो है टेस्ट थोड़ा अच्छा लग ले कर के आओ तो क्या है बच्चे भी एक बार नहीं दो दो बार मांग मांग के पियेंगे। और फ्रेंड्स खाने में अदरक का बहुत इस्तेमाल करो, मतलब इतना नहीं जो अब सौ ग्राम अदरक डाल दिया, लेकिन हाँ एक इंच अदरक शाम, एक इंच सुबह, इतना तो डालना ही चाहिए, क्योंकि वो आद, जो अदरक है हमारे पाचन क्रिया को अच्छा करता है, हमारे खाना को पचाता है जो भी हम खाते हैं। और फ्रेंड्स सर्दी में हमें आंवला का भी सेवन करना चाहिए। आंवला को तो हम सब अमृत मानते हैं। आंवला आप कैसे भी खा लो, आंवले का मुरब्बा खा लो, आंवले का अचार खा लो, आंवला ऐसे ही उबाल के खा लो, वो तो सबसे अच्छी चीज़ है। आंवला को आप ऐसे ही उबाल के खा लो और उसका पानी पी लो, बहुत अच्छा रहता है। और ये डायबिटीज़ वाले जो डायबिटीज़ से जो लोग परेशान लोग रहते हैं उनके लिए भी आंवला बहुत फ़ायदेमंद होता है। आंवला को पुराने ज़माने में जैसा कि आप लोग को पता है आयुर्वेद में आंवला को कई रोगों का इलाज जो है, कई रोगों का इलाज करता है आंवला। पाँच हज़ार साल से इसको इस्तेमाल किया जा रहा है फ्रेंड। जी हाँ फ्रेंड, पाँच हज़ार साल से इसको इस्तेमाल किया जा रहा है। और फ्रेंड्स आंवले में क्या-क्या होता है ये तो हम लोगों को पता है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो हमें पता नहीं है। तो आंवले में vitamin C, vitamin A B, potassium, calcium, magnesium, iron, carbohydrate, fibre, diuretic diuretic acid होते हैं फ्रेंड्स। क्योंकि हम लोग को सिर्फ इतना ही पता होता है, जो काफ़ी सारे लोग जो होते हैं जो आंवले में भाई आयरन होता है, आंवला को डाला उबाला काला हो गया, आयरन होता है। लेकिन इतनी सारी चीज़ें क्योंकि हम इतने डीप तक जाते नहीं हैं, कभी ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन जब शरीर की बात आती है तो इंसान हर चीज़ को देख करके सोच करके क्या खाने से क्या अच्छा होता है क्या बुरा होता है, तो उन सब चीज़ों पर जाना ज़रूरी होता है।
ऐसा नहीं है जहाँ हमें पता है फिर भी जो है कभी-कभी हम नज़रअंदाज कर देते हैं, अपने लिए ख़ास करके ज़रूर कर देते हैं। लेकिन आज मैं ख़ास करके बच्चे और बूढ़ों के लिए बता रही हूँ जो कि उनको बहुत ज़्यादा सर्दियों के मौसम में ध्यान रखने की ज़रूरत है और इस महामारी में ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो इस चीज़ से जो है उनका इम्यूनिटी सिस्टम जो है बहुत मजबूत रहेगा और उनको बहुत ज़्यादा जो है इससे लड़ने की क्षमता मिलेगी, ताकत मिलेगी। और फ्रेंड्स, अब आते हैं मालिश के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तिल के तेल से मालिश करने से हमें ठंड से बचाव करता है तिल का तेल। हम तिल का तेल का अगर मालिश करेंगे तो हमें हमारे शरीर को जो है गर्म रखता है वो तिल का तेल। इसके लिए हमें तिल का तेल का इस्तेमाल करना चाहिए। और फ्रेंड्स, हमें सरसों का तेल सर्दियों के मौसम में, ठंड के मौसम में सेवन करना चाहिए। मतलब सब्जियों में डाल करके उसको अच्छे से गर्म करके खाओ, अच्छा रहता है, क्योंकि वो गर्मी में हम इसको थोड़ा सा पचाने में असमर्थ होते हैं, हमारा शरीर जो है नहीं पचा पाता है। लेकिन सर्दियों के मौसम में ये अच्छा रहता है, गर्म भी होता है। और हाँ फ्रेंड्स, इसमें इसकी जो मालिश होती है वो भी बहुत अच्छी होती है सर्दियों के लिए, ठंड के हाथ पैर के जोड़ों के लिए। मैंने वीडियो डाला है मालिश का, तो आप लोग को अगर देखना हो तो आप लोग एक बार वॉच ज़रूर कीजिएगा वीडियो। आपको काफ़ी ज़्यादा उस तेल से जो जोड़ों में दर्द, हाथ पैर में जो बड़े बुजुर्ग को जो दर्द होता है, जो बूढ़े लोग होते हैं उनको जैसे कमर में दर्द है, जो प्रेग्नेंट लेडी है उनके लिए भी, और जिनकी डिलीवरी हो गई है उनके लिए भी ये तेल सबके लिए अच्छा है। जो नवजात शिशु है उसके मालिश के लिए भी अच्छा है। तो प्लीज़ आप लोग वॉच ज़रूर कीजिएगा, मैं लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में और आप लोग वॉच कीजिएगा, एक बार कर लीजिएगा, शायद आपके काम आ जाए। और फ्रेंड्स, दूध में जो गरम गरम दूध होता है उसमें आप अगर खजूर को उबाल करके और सर्दी के मौसम में लेते हो तो बहुत ज़्यादा आपको जो है सर्दी जुकाम से राहत मिलेगी। और फ्रेंड्स, सर्दी के मौसम में आप लोग मौसमी, संतरा ये सब चीज़ें जो है ना खाएं। जो फल फ्रूट जो होती है, जो गर्म होता है, जैसे चीकू, पपीता, ये सब चीज़ें खाएं। ये मौसमी संतरा ना खाएं, जूस ना पिए। जूस के जगह पर आप लोग सूप पिए, गरम गरम दूध पिए। दही खाने से, छाछ पीने से, ये सब चीज़ से बचे जो ठंड के चीज़ें हैं। और आइसक्रीम से बच्चे बूढ़ों को थोड़ा सा बचाएं, उनको ना दें। आपको भी अगर परेशानी है तो आप भी ना खाएं। फ्रेंड्स, इसी के साथ जो है मैं वीडियो को एंड करती हूँ और उम्मीद करती हूँ जो आज का वीडियो आप लोग को थोड़ा सा हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है फ्रेंड्स। और फिर नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मिलती हूँ मैं, तब तक के लिए बाय बाय। सेफ रहें, सुरक्षित रहें, अपने अपने परिवार और आस पड़ोस का ध्यान रखें। जय हिंद।